tgt pgt practice set के आज के अंक में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज का पहला क्वेश्चन है, वायवीय श्वसन में भोजन का दहन कौन सी गैस की उपस्थिति में होता है? सोचिए और बताइए। तो इसका आंसर सही होगा बी, ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वसन की सही समीकरण है। रेस्पिरेशन की सही समीकरण कौन सी है? देखिए, यदि आप लोग श्वसन पर वीडियो देखना चाहते हैं तो फुल वीडियो, सभी वीडियो जितने भी हैं सब अपलोडेड है चैनल पे, जाकर के आप देख सकते हैं। आंसर सही होगा पहला C six H twelve O six plus six O two और फिर arrow six C O two plus six H two O plus छः सौ छियासी किलो कैलोरी ऊर्जा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊर्जा का सिक्का कहलाता है, कॉइन्स ऑफ एनर्जी किसे कहा जाता है? तो हम सभी लोग छोटे क्लासों से पढ़ते चले आ रहे हैं कि ऊर्जा का सिक्का एटीपी को कहा जाता है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, जबकि एडीपी का पूरा नाम एडिनोसिन डाइफॉस्फेट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवायवीय श्वसन में मांसपेशियां उत्पन्न करती हैं। आंसर सही होगा इसमें से बी, लैक्टिक अम्ल उत्पन्न करती हैं, लैक्टिक अम्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य की लाल रुधिराणुओं में किस प्रकार का श्वसन पाया जाता है? जो मनुष्य की आरबीसी होती हैं उसमें किस प्रकार का श्वसन पाया जाता है? इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग चैट बॉक्स में दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, किस जीव में वायु का आदान प्रदान शरीर की नम सतह से होता है? वायु का आदान प्रदान शरीर की नम सतह से किस जीव में होता है? अमीबा, पैरामीशियम, यूग्लीना, इन सभी में। तो आंसर सही होगा डी, इन सभी में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस जंतु में वायु सहित ऑक्सीजन स्पाइरिकल से ट्रकिया में प्रवेश करती है?
आंसर सही होगा डी, इन सभी में, यानी काकरोच में, मक्खी में और मच्छर में, इन सभी में प्रवेश करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह जंतु जिसपे जल से ऑक्सीजन गिल द्वारा रुधिर में पहुंचती है। जो जल से है ऑक्सीजन जो होती है जल में, वो गिल्स के द्वारा रुधिर में पहुंचती है, ऐसे जंतु का नाम कौन सा है? मेढक, टैडपोल लार्वा, मछली। तो आंसर सही होगा इसमें से डी, दोनों, यानी बी और सी दोनों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य में श्वसन क्रिया होती है। तो फेफड़ों के द्वारा श्वसन क्रिया होती है अथवा लंग्स के द्वारा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुक लंग्स द्वारा गैसीय आदान प्रदान होता है। By book lungs gaseous exchanges मकड़ी में कि बिच्छू में कि मेढक में? तो देखिए जो मकड़ी और बिच्छू हैं इनमें होता है, यानी ए और बी दोनों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य अवस्था में मनुष्य प्रति मिनट कितनी बार श्वास लेता है? अगर नॉर्मल स्टेज देखी जाए, सामान्य अवस्था देखी जाए, तो जो मनुष्य होता है एक मिनट में कितनी बार श्वास लेता है? आंसर सही होगा बी, 12 से 15 बार श्वास लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतःश्वासित वायु में सर्वाधिक प्रतिशत मात्रा होती है, यानी इंस्पायरेशन एयर जो होती है उसमें सबसे ज्यादा प्रतिशत मात्रा किस तत्व की होती है या किस गैस की होती है? तो नाइट्रोजन की होगी, क्योंकि वायुमंडल की जो वायु है उसमें नाइट्रोजन 78% पाई जाती है सबसे ज्यादा, इसलिए सबसे ज्यादा प्रतिशत नाइट्रोजन का होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निःश्वसनी वायु में कितने प्रतिशत ऑक्सीजन होती है? आंसर सही होगा पहला, 16% होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वसनीय एंजाइम उपस्थित होते हैं जीवाणु के।
आंसर सही होगा इसमें से सी वाला प्लाज्मा झिल्ली में उपस्थित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के एक हीमोग्लोबिन अणु के साथ ऑक्सीजन के कितने अणु जुड़े होते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक हीमोग्लोबिन अणु है तो उसके साथ में ऑक्सीजन के कितने अणु जुड़ेंगे? आंसर सही होगा इसमें से डी चार अणु, यानी मनुष्य के एक हीमोग्लोबिन अणु के साथ ऑक्सीजन के चार अणु जुड़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन स्वर रज्जु रखता है? वोकल कॉर्ड्स कौन रखता है? तो जो स्वर यंत्र है वही तो स्वर रज्जु रखेगा, यानी स्वर यंत्र सही हो जाएगा पहला वाला ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनाक्सीकृत श्वसन होता है चींटी में, केचुए में, फीताकृमि में, इकाइनोडर्म्स में। अनाक्सीकृत श्वसन किसमें होता है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतःश्वास के समय की वायु में ऑक्सीजन की मात्रा होती है। आंसर सही होगा इसमें से बी इक्कीस प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कौन सी मुख्य अवस्था है जिसमें CO2 का स्थानांतरण रुधिर द्वारा होता है? आंसर सही होगा इसमें से सी बाइकार्बोनेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परम निश्वसन के समय निश्वासित हो सकने वाली अत्यधिक वायु की मात्रा है। आंसर सही होगा डी फेफड़ों की वाइटल क्षमता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीटों में श्वसन अंग फेफड़े, ट्रकिया, त्वचा, ग्रसनी। जो इंसेक्ट्स होते हैं, कीट होते हैं, इसमें श्वसन अंग कौन से होते हैं, रेस्पिरेटरी ऑर्गन कौन से होते हैं? तो आंसर सही होगा इसमें से बी ट्रकिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य में दायां फेफड़ा होता है।
देखिए, जब मैंने रेस्पिरेटरी तंत्र यानी रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में समझाया था, उसमें बताया था कि जो मनुष्य का फेफड़ा होता है दोनों, एक दो पालित होता है और दूसरा त्रिपालित होता है। तो जो मनुष्य का दायां वाला फेफड़ा है वो त्रिपालित होता है। सी वाला ऑप्शन से होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोंक का श्वसन अंग है। जोंक किस किस अंग से श्वसन करती है? आंसर सही होगा सी, त्वचा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वास केंद्र स्थित होता है। श्वास का केंद्र मस्तिष्क में कहाँ स्थित होता है? यदि आप लोग मस्तिष्क पर वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल में अपलोडेड है, जाकर के देख सकते हैं। श्वास का केंद्र कहाँ स्थित होता है? आंसर सही होगा पहला, मेड्यूला व पॉन्स वेरोलाई में स्थित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिकीय क्रियाओं के लिए तुरंत मिलने वाली ऊर्जा का स्रोत है। तो देखिए, मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि जो एटीपी होता है इसे कॉइन्स ऑफ एनर्जी कहा जाता है या ऊर्जा का सिक्का कहा जाता है। यानी जो ऊर्जा होती है एटीपी के रूप में बंधित रहती है और काम आने पर कोशिकाओं की क्रियाओं के लिए यहीं से एटीपी जा, यानी एटीपी के रूप में ऊर्जा बाहर जाती है और फिर एडीपी बदल जाती है। यूज करने के लिए एडीपी में वो चेंज हो जाती है। तो इसलिए इसका आंसर होगा डी, एटीपी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के फुफ्फुसों की कुल सजीव क्षमता कितनी होती है? फुफ्फुस यानी फेफड़े, जो मनुष्य के फेफड़े होते हैं उसकी कुल क्षमता कितनी होती है? कितनी ऑक्सीजन भर सकता है अंदर? आंसर सही होगा इसमें से सी, 4500 मिलीलीटर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फुफ्फुसीय तपेदिक का कारण है, यानी जो फेफड़ों में टीबी हो जाती है उसका कारण क्या है? आंसर सही होगा बी, माइकोबैक्टीरियम का संक्रमण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य में वसा का श्वसन भागफल क्या होता है? वसा का श्वसन भागफल कितना होता है बताना है, सोचिए और बताइए।
कि वसा का श्वसन भागफल कितना होगा। आपको बता दें कि श्वसन भागफल क्या है, तो कोई भी पदार्थ है, किसी पदार्थ के ऑक्सीकरण में उत्पन्न जो CO2 होती है और ग्रहण की गई O2 के अनुपात को ही श्वसन भागफल कहा जाता है या श्वसन गुणांक कहा जाता है। मतलब ये हुआ कि श्वसन भागफल बराबर उत्पन्न CO2 का आयतन बटे ग्रहण की गई O2 का आयतन। बस परिभाषा हो गई। मतलब किसी पदार्थ के ऑक्सीकरण से उत्पन्न CO2 और ग्रहण की गई O2 का अनुपात ही श्वसन भागफल या रेस्पिरेटरी क्वांटेंट कहलाता है। तो इसमें आंसर क्या होगा? आंसर सही होगा सी, जीरो दशमलव सात जीरो तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कार्बोहाइड्रेट का अवायवीय श्वसन होता है तब श्वसन भागफल होता है। कार्बोहाइड्रेट का अवायवीय श्वसन होगा तो श्वसन भागफल क्या होगा? आरक्यू क्या होगा? आंसर सही होगा इसमें से पहला एक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीमोसाइनिन वर्णक पाया जाता है। हीमोसाइनिन पिगमेंट किसमें पाया जाता है? जो मनुष्य होता है, मनुष्य में पिगमेंट होता है हीमोग्लोबिन, जो रक्त को लाल करता है और ऑक्सीजन का परिवहन करता है। अब यहां पर हीमोसाइनिन वर्णक की बात की गई है, तो यह किसमें पाया जाता है? सोचिए और बताइए। आंसर सही होगा इसमें से पहला, मोलस्का में हीमोसाइनिन वर्णक पाया जाता है। तो आज के अंक में इतना ही। आशा है आप सभी लोगों को सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे। आ गए हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।